Himachal Abhi Abhi देख रहे हैं आप, मैं हूं आपके साथ avantikakhatri। आपने अक्सर सुना होगा कि घर में बेटा हो तो भाग्य उदय होता है, मगर बेटियों का जन्म सौभाग्य से होता है। लेकिन अफसोस इस बात का है कि ये बातें जितने खूबसूरती से कही जाती हैं, उतनी खूबसूरती से आज भी धरातल पर अमल में नहीं लाई जाती। आज एक और सच्चाई ये है कि बेटियां किसी भी आप कह सकते हैं क्षेत्र में पीछे नहीं हैं, हर जगह वो अपनी क्षमता का लोहा मनवा रही हैं। लेकिन वहीं दूसरी ओर आज भी इस बात को नहीं नकारा जा सकता कि हमारे समाज में रूढ़िवादी जो एक सोच है वो अभी भी कहीं ना कहीं बरकरार है और अभी भी कई जगह पर बेटी के जन्म को अच्छा नहीं माना जाता है। हालांकि अगर हम सरकारों की बात करें तो चाहे राज्य सरकारें हों चाहे केंद्र की सरकारें हों, लगातार ये कोशिश कर रही हैं कि बेटियों के जन्म को जो है कहीं ना कहीं ये जो एक संकुचित मानसिकता है बेटियों के जन्म को लेकर, इसे खत्म किया जाए। कई तरह की योजनाएं भी चलाई जा रही हैं। और इसी बीच अगर हम बात करें पूर्व गर्भाधान और प्रसव पूर्व निदान तकनीक अधिनियम यानी कि pcpndtact 1994 एक्ट की, तो आज शिमला में दो दिवसीय कार्यशाला की शुरुआत होती है, जिस जो कि सीएम सुखविंदर सिंह सुक्खू ने की। दो दिन की इस कार्यशाला के दौरान कन्या भ्रूण हत्या को रोकने और इस एक्ट को और भी ज्यादा प्रभावी तरीके से लागू करने पर मंथन किया जाएगा। कहीं ना कहीं ये समय की मांग भी है, क्योंकि चाहे आज हम कितनी भी आधुनिक सोच वाले बन जाएं, लेकिन ना केवल गांव में बल्कि शहरों में भी आज भी ऐसी मानसिकता है जो बेटी के जन्म को अच्छा नहीं मानते हैं या एक बेटी को बोझ मानते हैं। और इसीलिए इस तरह के अधिनियम पर लगातार चर्चाएं हो रही हैं। अ, कैसे कानून को और ज़्यादा प्रभावी बनाया जाए, जो ये एक्ट है इसे और प्रभावी तरीके से कैसे लागू किया जाए, इस पर मंथन करने की हमें ज़रूरत पड़ रही है। दो दिन तक खैर शिमला में ये अ, मंथन चलेगा और सीएम सुखविंदर सिंह सुक्खू ने आज इसकी शुरुआत की है। और अगर हम Himachal Pradesh की बात करें, देखिए हालांकि Himachal Pradesh में स्थिति बेहतर है, यहाँ के लोगों की बात करें यहाँ पर लिटरेसी रेट भी बेहतर है, लिंगानुपात की बात करें तो कहीं ना कहीं वो भी बेहतर है। Himachal Pradesh में हर एक हज़ार बेटों के पीछे लगभग नौ सौ पचास जो है बेटियां हैं। लेकिन अभी भी अगर Himachal Pradesh की बात करें तो कहीं ना कहीं आप कह सकते हैं कि थोड़ा बहुत फर्क जरूर देखने को मिल रहा है। इस फर्क को पूरी तरह से कम किया जाए, इसके लिए सरकारें लगातार कोशिश कर रही हैं और इसी कड़ी में आज सीएम सुखविंदर सिंह सुक्खू की ओर से एक बड़ी घोषणा की गई है। सीएम ने कन्या भ्रूण हत्या को रोकने के लिए बड़ी घोषणा की है कि अब अगर किसी घर में एक बेटी आती है, एक बेटी का जन्म होता है, तो उस, उ, उसके उस बच्ची के माता पिता को दो लाख रुपए, यानी कि बेटी को वो दो लाख रुपए का तोहफा मिलेगा। और अगर दो बेटियां होती हैं, दूसरी बेटी का जन्म होता है तो वहां पर एक लाख रुपया जो है सरकार की ओर से दिया जाएगा। ये बेटियों के नाम एक आप कह सकते हैं कि आ, सरकार की सरकार की ओर से तोहफा रहेगा, ताकि ज़्यादा से ज़्यादा यहाँ पर जो ये मामले सामने आते हैं, आप देखिए अगर Himachal Pradesh की भी बात करें, हर दो महीने में एक ऐसी खबर आ रही होती है कि यहाँ कहीं पर झाड़ियों में भ्रूण मिला गया है, कहीं पर आप कह सकते हैं कि अस्पतालों के वॉशरूम में इस तरह की खबरें बीते दिनों भी सामने आई कि जहाँ पर भ्रूण मिला। तो और इन मामलों में ही कमी लाने के लिए इस तरह के कदम जो है वो सरकार की ओर से उठाए जा रहे हैं। सीएम ने ये बड़ी घोषणा की है कि अब बेटियों के जन्म पर, बेटी के जन्म पर दो लाख मिलेंगे और दो बेटियां हैं तो एक लाख रुपया सरकार की ओर से दिया जाएगा। सीएम ने कहा कि देश में हिमाचल के लिंगानुपात की बात करें तो लिंगानुपात में हिमाचल तीसरे स्थान पर है। पंचायती राज संस्थाओं में छप्पन प्रतिशत महिलाएं हैं। ये हिमाचल के लिए एक अच्छे साइन है कि यहाँ पर स्थिति बाकी राज्यों की तरह नहीं है, यहाँ पर महिलाओं को उनका हक भी मिल रहा है और आप कह सकते हैं बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ की जो मुहिम है वो यहाँ पर सफल भी हो रही है। बेटियों को बचाया भी जा रहा है, बेटियों को पढ़ाया भी जा रहा है, उन्हें सशक्त भी बनाया जा रहा है। लेकिन अभी भी बहुत आप कह सकते हैं कि इसमें सुधार की ज़रूरत है, क्योंकि जब हिमाचल पहले स्थान पर पहुंच जाएगा तब हम कहीं कहेंगे कि हमने वो फर्क बेटा बेटी के बीच में जो था उसे पूरी तरह से मिटा दिया है। हालांकि सीएम ने कहा कि महिलाओं के राजनीति में आगे आने के कारण भ्रूण हत्या में कमी हुई है, क्योंकि जाहिर सी बात है जब एक महिला सशक्त होती है, जब एक, एक महिला लीडर बनती है तो कहीं ना कहीं बहुत सारी चीज़ें बदल जाती हैं। और सीएम ने कहा कि आज हर क्षेत्र में कंधे से कंधा मिलाकर बेटियां आगे बढ़ रही हैं, हमें उनकी क्षमता पर बिल्कुल भी संदेह करने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि बेटियां देश का भविष्य है और इसी भविष्य को सुरक्षित रखने के लिए सरकार ने ये एक नई आप कह सकते हैं कि योजना शुरू सरकार करने जा रही है, जिसका ऐलान आज सीएम सुखविंदर सिंह सुक्खू ने किया है। साथ ही उन्होंने ये भी कहा कि भ्रूण जांच ना हो इसके लिए भी सख्ती करने की जरूरत है। क्या कुछ कहा है सीएम सुखविंदर सिंह सुक्खू ने, सुनवाते हैं।
हिमाचल ने बहुत अच्छी इसमें तरक्की की है और कन्या भ्रूण हत्या के मामले में 2014 में जो स्थिति थी उसमें उभर कर हम बहुत अच्छी स्थिति में आए हैं। हमारे 1000 के पीछे 950 गर्ल्स का रेशो है और देश में हम तीसरे स्थान पर स्थान, स्थान पर है। इसलिए ये कार्यशाला जो जिसका दो दिन तक आयोजन किया जाएगा, मैं इसके लिए हमारे जो हेल्थ मिनिस्टर है उनका धन्यवाद करना चाहूँगा कि कन्या भ्रूण हत्या को लेकर इस प्रकार की कार्यशाला की आयोजन किया गया है।
सर, आपने एक बड़ी बात कही है कि एक बच्ची भी पैदा होने पर दो लाख रुपए देगी सरकार, क्या है सर योजना?
नहीं, अब जो मैं आज आज मैंने जो घोषणा की है कि एक अगर किसी के परिवार में सिर्फ एक बेटी पैदा होती है, उसमें पहले इंसेंटिव पैंतीस पैंतीस हजार रुपये था। हमने कहा कि अगर एक बेटी पैदा होती है तो उसको दो लाख रुपया मिलेगा और दूसरी बेटी जब पैदा होती है तो उनके परिवार को एक लाख रुपया मिलेगा। दो बेटियों पर एक लाख, एक बेटी पर दो लाख रुपया मिलेगा, जिसके सिर्फ सिंगल बेटी होगी। तो मैंने कहा कि ये बहुत बड़ी बात है कि जो और भी कुछ जगह कहीं, वैसे Himachal Pradesh में बहुत कम है, पर कुछ जगह अगर ये होगा तो इंसेंटिव के तौर पर आज के बाद जब नोटिफिकेशन होगी उसके बाद कोई भी बेटी पैदा होगी और एक ही बेटी होगी, वो दो पिछले लोगों के लिए नहीं, अगले लोगों के लिए उनको दो लाख रुपए की इंसेंटिव दे।
तो सुना आपने क्या कुछ सीएम सुखविंदर सिंह सुक्खू की ओर से कहा गया। हालाँकि अगर अभी हम इस योजना की बात करें, इस ऐलान की बात करें तो सीएम सीएम ने अभी सिर्फ ये बड़ा ऐलान किया है। हालाँकि अभी इसमें यह भी देखना होगा कि क्या सरकार इसके भीतर कोई टर्म्स एंड कंडीशंस लेके आती है कि या आय की कोई सीमा लेकर आती है, या फिर आप कह सकते हैं कि यहाँ पर क्या केवल ये सुविधा बीपीएल परिवारों को दी जाएगी या किसी अन्य बाकी जो आप कह सकते हैं कि हर परिवार, हर हर घर की बेटी को ये सुविधा मिलेगी, ये फिलहाल देखना होगा। लेकिन कुल मिलाकर अगर बात करें तो कहीं ना कहीं ये सरकार का एक सराहनीय कदम है, एक बड़ा कदम सीएम सुखविंदर सिंह सुक्खू की ओर से उठाया गया है। इसके अलावा अगर हम बात करें तो इस आज इस ये इस पूरे मसले पर जब चर्चा हो रही थी तो सीएम सुखविंदर सिंह सुक्खू ने और भी कई अहम विषयों पर बातचीत की, जिनमें से स्वास्थ्य भी एक अहम मुद्दा है। और सीएम ने कहा कि अगर हमारी सरकार की बात करें तो हमारी सरकार की प्राथमिकता दो ही चीजें हैं, स्वास्थ्य और बेहतर शिक्षा, और इस पर हम काम कर रहे हैं। लेकिन ये दुख की बात है कि हम स्वास्थ्य में अभी बहुत पिछड़ गए हैं, बहुत पीछे हैं। अभी भी हमारे पास आधुनिक सुविधाएं नहीं है, जिसके लिए सरकार कहीं ना कहीं काम कर रही है। और हमारी कोशिश यही रहेगी कि हम Himachal Pradesh को स्वास्थ्य के क्षेत्र में भी और ज़्यादा बेहतर बनाएं, ताकि जो एक आप कह सकते हैं मिडिल क्लास है, क्योंकि सबसे ज़्यादा सरकारी अस्पतालों में एक आप कह सकते हैं मिडिल क्लास, लोअर मिडिल क्लास, ये इस वर्ग के लोग जाते हैं। साधन संपन्न जो लोग हैं वो तो कहीं ना कहीं निजी अस्पतालों का रुख भी कर लेते हैं, लेकिन जो उतना पैसा नहीं खर्च सकता इलाज के लिए वही सरकारी अस्पतालों की ओर जाता है और कई कई दफ़ा उन्हें वहां पर दिक्कतों का सामना करना पड़ता है। कहीं मशीनरी खराब है, कहीं कोई टेस्ट नहीं हो पा रहा। तो इस सब पर सीएम ने कहा कि कहीं ना कहीं हम मानते हैं ये कमियां हैं और इन कमियों को हम दुरुस्त करेंगे। इसके साथ ही अगर हम बेटियों की बात करें तो बेटियों को लेकर सीएम सुखविंदर सिंह सुक्खू ने एक और बड़ी बात यह भी कही कि हम आने वाले समय में ये भी विचार विमर्श कर रहे हैं कि जो शादी की उम्र है, आप देखिए कि बहुत सारे बहुत सारी जो बच्चियां हैं शायद कल को वो कुछ अच्छा आ, मुकाम हासिल कर सकती हैं, शायद अगर उन्हें पढ़ने का मौका दिया जाए तो वो कोई बड़ी अधिकारी बन सकती हैं। लेकिन अभी भी हम देखें, चाहे शहरों की बात करें या ग्रामीण इलाकों की बात करें, 18 साल की जैसे ही बेटी होती है उसकी शादी कर दी जाती है। और अब सरकार इस पर भी विचार विमर्श कर रही है कि उस बच्ची को अपने सपने पूरे करने के लिए थोड़ा और समय दिया जाए और ये जो शादी की उम्र है 18 साल, इसे बढ़ाने पर सरकार विचार कर रही है। इस तरह की चर्चाएं पहले भी हुई हैं। 21 साल इसे करने पर जो है विचार विमर्श कहीं ना कहीं सरकार, सीएम सुखविंदर सिंह सुक्खू ने कहा कि हम सोच रहे हैं कि किस तरह से इसे उस मुकाम पर लाया जाए ताकि बेटियों को भी अपने सपने पूरे करने का एक पूरा मौका मिले। वहीं दूसरी ओर उन्होंने ये भी कहा कि अगर हम जनजातीय क्षेत्र की महिलाओं की बात करें तो वहां पर महिलाओं को जमीन का हक नहीं दिया जाता है, उन्हें जमीन का हक कैसे दिया जाए इस पर भी सरकार विचार कर रही है और कोशिश यही रहेगी कि हम इन तमाम महिलाओं को, इन तमाम बच्चियों को एक बड़ा तोहफा दे पाए। क्या कुछ कहा है सीएम सुखविंदर सिंह सुक्खू ने स्वास्थ्य सुविधाओं और महिलाओं को लेकर, आइए सुनवाते हैं।
हेल्थ सेक्टर की स्ट्रेंथन के लिए भी आपने बात कही है कि हेल्थ सेक्टर को स्ट्रेंथन किया जाएगा।
देखा, हेल्थ सेक्टर में हम पूरी तरह व्यवस्था परिवर्तन कर रहे हैं। दिन रात मीटिंगों का दौर चल रहा है। आप सब लोगों का भी हेल्थ कार्ड बन रहा है। आपके आधार से हमने अभी तक डाटा इकट्ठा कर लिया है, लिंक कर लिया है। 40 लाख के करीब हमारे Himachal Pradesh के 75 लाख लोगों में से सब लोगों का हमने आधार के आधार पर आभा के द्वारा डाटा इकट्ठा कर लिया है। एक क्लिक के द्वारा आपका पूरा हेल्थ का रिकॉर्ड आ जाएगा। हमारी सरकार ने ये भी व्यवस्था परिवर्तन किया और हाई एंड टेक्नोलॉजी की हम तरफ जा रहे हैं।
ट्राइबल एरिया में सर जमीनों, महिलाओं को जमीन का हक और मैरिज जो लड़कियों की होती है सर, उसमें भी आपने कहा कि एज बढ़ाने पर हम विचार कर रहे हैं।
नहीं नहीं, वो सब चीजें कानून के दायरे में ट्राइबल महिलाओं को की जमीन का हक की जो बात है उस बारे में सरकार विचार रखती है। और जो लड़कियों की 18 से 21 साल की एज करने की बात है उसमें हम ये सोच रहे हैं कि उन कि किस प्रकार से लड़कियां 21 साल के बाद शादी करें, इंसेंटिव्स दे, कानून में बदलाव करे या किसी और तरीके से उन्हें जागरूकता के द्वारा करे। तो ये सब स्थितियों पर हम बातचीत कर रहे हैं। अभी जब तक कोई फाइनल डिसीजन नहीं आ जाता तब तक हम उसके बारे में कुछ नहीं कर सकते।
वर्ल्ड कप शुरू हो रहा है।
तो सुना आपने क्या कुछ यहाँ पर सीएम सुखविंदर सिंह सुक्खू का कहना रहा है। कुल मिलाकर एक बड़ा ऐलान सीएम ने आज किया है। सीएम की आज की घोषणा को आप किस तरह से देखते हैं, जरूर अपनी राय रखिएगा। और इसी के साथ फिलहाल अभी आप मुझे दें इजाजत। नमस्कार।